छिंदवाड़ा जिला के अंतर्गत आने वाला थाना चोरई में शिविर लगाया गया है। यह शिविर उन सूदखोरों के लिए लगाया गया है जो बिना लाइसेंस के ब्याज पर लोगों को पैसा देते हैं और फिर उनसे मनमानी वसूली करते हैं। प्रदेश सरकार के मंशानुरूप जिला पुलिस कप्तान विवेक अग्रवाल के निर्देशन में गुरुवार की सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक चोरई पुलिस थाने में सूदखोरों के खिलाफ हल्ला बोल शिविर का आयोजन किया गया है, जिसमें थाना प्रभारी शशि विश्वकर्मा और स्टाफ ने बैठकर क्षेत्र के सूदखोरों के खिलाफ नागरिकों से शिकायत लेकर त्वरित निराकरण के लिए जांच कर कार्रवाई करने की मांग की, जिसमें थाना प्रभारी शशि विश्वकर्मा और स्टाफ ने बैठकर क्षेत्र के सूदखोरों के खिलाफ नागरिकों से शिकायत लेकर त्वरित निराकरण के लिए जांच कर कार्रवाई करने के निर्देश दिए। इस दौरान एसआई गायत्री बघेल, एएसआई सतीश शर्मा, आरक्षक सतीश बघेल, रामकुमार बघेल और स्टाफ उपस्थित रहा। चोरई से INBCN NEWS के लिए संवाददाता राजेश उइके की रिपोर्ट।